तो सही है कि यह इस साल का आखरी लेक्चर है, 26 तारिक को तो हम मिलने ही पाएंगे, फिर नए साल में फिर से प्रत्यार के बारे में आगर देखते रहेंगे और इस साल में प्तावरिया जी का काफी कुछ लिटरेचर हमने देखा और समझने का प्रयतन किया है, आगे भी सब की इच्छा होगी तो 2022 में भी यह सब चालू रहेगा तो अब टॉपिक के उपर आते हैं, प्रत्यार के चेप्तर में तावरिया जी ने प्रानायम के बारे में बहुत कुछ बताया है तो मैं सोच रहा था कि एक्चुली जो तावरिया जी प्रानायम बता रहे हैं और ट्रेडिस्नल प्रानायम में डिफ्रेंस हैं, तो उसकी थोरिक समझ और चर्चा होनी जरूरी है तो प्रानयम सब्द जो है वो तो काफी पुराना है महरसी पतंजली से पहले से ये चले आ रहा है तो महरसी पतंजली ने भी प्रानयम सब्द का उप्योप किया आसन प्रानयम बगेरे जो पहले से चले आ रहा है इतने पुराने वो तो कहना मुश्किल है क्योंकि कोई लोग कहते हैं कि ये 7000 पुराना आसन प्रानायम बगेरे सब्दा है क्योंकि शिव भगवान शिव ने ये सब्दों का प्रयोजन किया था इसा कुछ गुरंतों में कहा जाता है पर authentically जो हत्योग जो है वो ऐसा कहा जाता है कि क्राइस्ट से 400 से 600 साल पहले मतलब 4th या 6th century के अंदर बिफोर क्राइस्ट जो थे वो ये हुआ था मतलब कि अभी आज से 25-26 साल पहले अच्योग का प्रादर बाव तो हो गया था इसलिए ये सब्दा तो उस समय से ही प्रचलिट थे पतंजली मुनी से पहले से और हच्योग को फिर कुछ योगियोंने systematic form में इसको form किया उसमें सबसे महत्वपुर्ण नाम जो है वो गोरक्षनाट का है जो नार्च संप्रदाई के founder भी थे हच्योगी गोरक्षनाट जिन्होंने बहुत सारे हच्योग के किताब लिखे थे जो कि गोरक्ष सहींता गोरक्ष सतक अमनसक योग वगरे वगरे उनकी किताब थे और वो 11 सतब्दी में मतलब कि 11 सेंचूरी के अंदर वो हुए थे गोरक्षनाट उससे पहले भी कुछ हच्योगी थे जिन्होंने हच्योग के गरंद दिये थे जैसे कि हच्योग प्रदिपी का बहुत फेमस गरंद है जो स्वात्मा राम नाम के हच्योगी ने बनाया था और उसमें एक प्रानायम का पुरा चेप्तर ही है और अलग-अलग के प्रानायम बताए इसके अलाव एक और अटेंटिक गरंद थे जिसको गेरं से ही तह कहते हैं जो गेरं मुनी ने बनाया था उसमें भी प्रानायम वगेरे का जिक्र है तो इन सोट ये जो प्रानायम जो है वो कोई-ने-कोई रूप में मरसि पतंजली से पहले से रूप मे चलाया था पर मरसी पतंजली की परंपरा में उसका अर्थ अलब कर दिया गया जो सही माने में जो अंदर एस्ट्रल बॉडी के अंदर जो कुछ हो रहा है उसके संदर्ब में प्रानायम सब्द का प्रयोजन किया गया है हठ्योग के अंदर जो है वह एक ब्रिधिंग एकसरसाइज के रूप में उसका प्रयोजन है उसको बताया गया है मरसी पतंजली ने और उसके बाद में उनकी परपरा में तावरिया साब ने जो प्रानायम का आर्था में जो बताया है वो कुछ अलग ही है क्योंकि वो जो है वो एस्टरल बोडी के अंदर प्रान का किस तरह प्रान की जो मूमेंट है उसको समझना है उसको समझना है और उसका आयाम करना है उसको एक्सेंज करना है उसका कंट्रोल करना है इसके पर जो काम होता है उसको चैनलाइज करना है वो प्रान का आयाम है तो वो जो क्रिया अकि पाचंजली की परंबरा में प्रानायम कहा गया है और इसी का जिक्रह यहां तावरिया जी ने भी किया हुआ है और बहुत अच्छी तरह बहुत डिटेल में तावरिया जी ने यह प्रानायम जो इस तरह के जो रियल प्रानायम है उसके बारे में बता है तो यहां कंफ्यूज भी जोने की जरोटनी है मैंने सूचा कि इसलिए किलियर कर दढून कृ क्योंकि वह siamoarlजी पतनजेली ने प्रानयम दिया है वह तो सही है पर उसे पहले से जो आ रहा है वह सक्सक्राइक है क्योंकि वह थी अहसे देट प्राताइक, स्पार, अलग प्रकार चाहतीत तो यह दोनों चीज सही है और डोनों का अपने अपने जंक से उसका उप्योग है तो यह जानना जरूर है क्योंकि जो मरसी पतंजली की परंपरा का प्रानायम है वो तो सामनी आदमी के लिए तो है ही नहीं वो तो बहुत मुश्किल बात है वो जब तक काफी समय तक लंबे समय तक साधना करता नहीं है यह साधना करने के बाद के एक पॉइंट के उपर यह सब सारी क्रिया है उसके अंदर चालू होती है तो उससे पहले उसको तो बहुत कुछ करना पड़ता है तो उसके अंतरगत व्यक्ति वो ब्रिधिंग टेक्निक जो है जो प्रानायम जो है उसका अभ्यास कर सकता है तो इतना एक क्लेरिफिकेशन मुझे लगता है कि जरूरी है अब यह चेप्टर को आगे पढ़ते हैं पर्पोस ऑब बटन डिस पेड नमबर 282 फर्स पेरिग्राफ वाई आर पॉइंट्स वन एंट्ट्व कंसिडर्ड फॉर रीजन रेजन पॉइंट नमबर वन और तू क्या है मुलादार और स्वाधिस्थान दावरियाजी ने उनके डायाग्राम के अंदर सब को पॉइंट्स दिये हुए हैं चक्रों को तो वन एंट्व का मतलब है मुलादार और स्वाधिस्थान तो मुलादार और स्वाधिस्थान क्यों रीजनरेशन के लिए कंसिडर किया जाता है उसको माना जाता है, उसकी वीचार ना की जाती है थी जनरेशन मा तरफ पूनर उटपडन, जो एनर्जी की जो उटपन होती है One or Two के आगे और लास्ताम आमने वह भी देखा था कि One or Two के आगे क्या-क्या एनर्जी है One के आगे Life and Awareness की एनर्जी और तुपे energy of essence of consciousness की energy third grade की ये last time हमने देखा था तो ये बहुत point बहुत महत्वपुना है और इसकी सुरुवात जब मा के घर्ब के अंडर जो बच्चा की जो सुरुवात होती है वहाँ से वो जो उसका ये मुलादार स्वाधिस्तान का जो point है उसका उसके साथ सबन है तो वो बारे में बताते हैं कि when at conception the first master sex cell is formed it then breaks into two तो जब conception होता है घर्बजारान होता है उससे हमने जो पहला जो sex cells बनता है और वो उसका डो के अंडर उसका वो bifurcate हो जाता है दो के अंडर वो जो master cell बने थे वो पहला और दूसरा उससे ही उनका यहां indicate करने का यह है कि मुलादार स्वाधिस्तान का भी वो ही है SL के अंडर वो मुलादार स्वाधिस्तान का है और यहां physical अंडर जो बनता है वो यही से बनता है तो यह पहले एक master sex cell होता है वो two में divide होता है मतलब दो होते है और उसके बाद में फिर उसका वाइफर प्रिकेशन उसका विभाजन continuously चालू रहता है और इसके अंडर से body का formation बनता है उसमें कहते हैं कि सबसे पहले spinal cord बनती है और बाद में brain बच्चे का बनना शुरू हो जाता है पर यह जो पहले जो cardinal nodes जो डो बनने है वो आगे जाके हमारे astral के अंदर उसको मुलादार और स्वाजिस्थान का यह counterpart यह physical है astral के अंदर उसको मुलादार स्वाजिस्थान का है from this important role of the two nodes that is मुलादार और स्वाजिस्थान very difficult and far-reaching tantric practices have been developed but a true tantric teacher is a near impossibility to find तो यह जो मुलादार स्वाजिस्थान का जो एक note से जो अंदर बना और आगे जाके जो हमारे यहाँ जो अलग-अलग परंपरा बनी उसमें एक तंत्र की परंपरा है तो तंत्र का भी relation जो है वो मुलादार स्वाजिस्थान से लेके है जो तंत्र के जो प्रयोग होते है उसका हैतु तो यह कि मुलादार स्वाजिस्थान को किस तरह activate किया जाए, सही किया जाए उसको join किया जाए और energy नहीं produce किया जाए वगरे वगरे तो वो तंत्र का एक हेतु था और इसके जारकी पहले के जमाना में कुछ प्रेक्टीस होती थी पर वो जो उसके कुछ रियल मास्तर उस जमाने में थे तब उसके आगे ये सब प्रेक्टीस होती थी अब तो कहते हैं कि ये नियरली इंपोसिबल ये चीज़ है अलोग ऐसा teacher मिलना ही असंभव बात यह है और इसलिए tantric practices को आज मानकी द्रस्ती से नहीं देखा जाता है और जो कोई कर रहा है वो गुपत रूप में कर रहा है इसकी कोई वो बात प्रकास में भी नहीं आती है पर अगर वो सही teacher नहीं है तो वो नहीं किया जा सकता उसके उससे और व्यक्ति दूसरे मार्क पर चले जाती है उससे real master होना जरूरी है in this stage of pratytahar non attachment or detachment take place बynnड वाय технолог है कि फ्रेश दम में प्राटयार का एक लक्षन है पर detachment किस चीज़ का The primary body is detached from the secondary body तो हम जानते हैं कि हमारे अंदर तीन बोडी वैसे तो अलग अलग system के अंदर अलग बोडी बताते हैं पर तावरिया जी ने main जो उनके योग है उसके अंदर ये तीन बोडी बताया है physical body, astral body and mental body और उसके तीनों परकार के brain बताया है physical का brain, astral का brain और mental का brain अब mental की तो बात बहुत दूर है क्योंकि physical astral का complete formation जब हो जाता है physical और astral complete हो जाते हैं उसके बाद में mental का formation होता है तो mental की उन्होंने इसलिए खास कहीं पर भी चर्चा नहीं की है ज़्यादा तर उन्होंने बात astral की किये और physical की किये तो यहाँ जो है जो separation या detachment की बात है वो क्या है कि physical और astral जो दोनों जूड़े हुए हैं उसको separate करना उसको detachment कहते हैं साधना के अंदर एक point के उपर कुछ technique करने के बाद एक point के उपर साधक अपने astral को detach कर सकता हैं करियो लोग उसको उससे पहले कुछ प्रानायम करते हैं तो क्योंकि प्रानायम करने के बाद में वो आसानी से detach हो जाता हैं करियो लोग mantra का भी अभ्याज करते हैं मन्त्र की practice करते करते उसको detach करते हैं तो अलग-अलग मेथर्ड इसकी है और इस तरह फिजिक सर्कल से एस्टरल को डिटेच करना वही जो है वो प्रटियार का एक लग्षन है वाई? दे सेंस ओर्गन्स आर नोट दे सेंसिस देमसेल्स यह बात बार-बार हम हर जगह पर देखते हैं उनों के वो कहते हैं सेंस ओर्गन्स आर नोट दे सेंसिस देमसेल्स सेंस ओर्गन्स क्या है और सेंसिस क्या है आगे भी अमने बात की है फिर से कि यह जो आख है कान है नाख है जीवा है त्वचा है जिसको ग्नानेंद्रिय कहा जाता है तो वो इंड्रिय है ग्नान की इंड्रिय है जिससे हमें ग् पर जीवा जब तेस्ट का काम करती है रसका तब वो गनानेंद्रिया में आती है तो इस तरह पांच गनानेंद्रिया है और पांच कर्मेंद्रिया है पर जो यह जो प्रतियार में विद्रोल की बात है वो यह सेंस ओरगन की बात है वो ग्नानेंटिये के बारे में बता है तो पांच इस तरह की ग्नानेंटिये है जिसको सेंस ओरगन का गया है और उसकी जो अंदर जो शक्ति है मतलब आख है तो आख तो ओरगन है पर आख को का आ जाता है और वो जो है वो बाहर से हमारे अंदर incoming impulse के रूप में अंदर आते हैं तो इस तरह ये दो चीज़ को बिल्कुल clear कर समझना है क्योंकि प्रतियार की point ही ये है कि प्रतियार के अंदर ये sense organ और senses दोनों को अलग करना है दोनों को detect करना है वो प्रतियार है इसलिए खास दियान में रखना है कि ये sense organ क्या है और senses क्या है whereas the sense organs are in the physical body the senses nearly namely the incoming impulses that enter the primary body at the rate of 120 per second and form the electromagnetic field of the physical body flow in the primary body तो ये जो है ये sense organ जो है वो तो हमने देखे जो फिजिकल के अंदर है आख कानों अगे रहे पर जो incoming impulses जो आते है senses के रूप में बाहर से जो आते है वो जो है वो 120 के rate से आते है एक second के अंदर 120 के rate से हमारे astral body के अंदर वो flow होते है और उससे वो एक magnetic electromagnetic field मतलब एक विद्यू चुम्ब किया एक पुरा एक क्षेत्र बन जाता है और उसके वो उसमें से गुजरते हुए फिर आगे वो primary body में जाती है तो वो आती है पहले फिर physical body का जो यह electromagnetic field है उसमें अंतर होती है और उसमें से आगे जाके फिर वो primary body हमारा जो है astral body उसमें चले जाते हैं वो impulses 120 है वी आर टेकिंग इंटो एकांट ओनली दोस impulses वी आर कंसर्ण वीट इन दे तिंकिंग प्रोसेस फोर अधर्वाइस एस डॉक्तर किंग हैस सेड नियरली 30,000 impulses एंटर आवर सिस्टम पर सेकंड तो इस सजार impulses हमारे body brain system में हर सेकंड पर एंटर होते हैं पर उसमें से 120 जो है वही brain में जाते हैं और वो ठिंकिंग प्रोसेस के अंदर इसका उपयोग होता है बागी की जो impulses है उसका और कोई कुछ काम रहता है जैसे body का maintenance का काम है दूसरा और कोई काम है body के लिए वो सब कामगात जो जरुट नहीं होती है वो हमारे अंदर भी ब्लेक होल है brain के अंदर और वो ब्लेक होल के अंदर चले जाते हैं और वह वैनिश हो जाते हैं तो जैसे ब्रह्मान के अंदर ब्लेक होल है इस तरह था और यह जी कहता है कि brain के अंदर भी ब्लेक होल है और ब्लेक होल के अंदर ब इस तरह पुरी सारी प्रोसेस होती है, जो बोडी में इंपल्स आते हैं उसका, इस तरह यह प्रोसेस होती है बट एस लोंग एज तो बोडी आर को जोइन, दे फ्लो अप सेंसिस इन्टो दे सेंस ओर्गन और देंस तो तालोका इस सिम्लेस एन सिमिंगली अन ब्रोकन तो यह पूरा, क्योंकि फिजिकल और एस्टरल बोडी दोनों एक साथ में जुड़े हुए हैं, तो यह जो फ्लो है, जो सेंसिस अंदर आते हैं, या इंकमिंग इंपल्स आते हैं, वो हम जानते हैं कि फिल्मे तो आ गया है, फिर फिल्मे से वो एस्टरल के अंदर पहले मुल उसमें से आइडेंटिकल मेमरी वो ले लेता है, आइडेंटिकल का मतलब जिस प्रकार का इंपल्स अंदर आया, उसी प्रकार की जो मेमरी, जैसे कि बार एक वस्तू अमने देखी, कोई XYZ देख, कार देखी, और कार का जो इंपल्स सेंसिस द्वारा हमारे अंदर आया है, वो census के रूप में हमारे अंदर जब आता है तो वो जो उसके अनुरुप जो memory अंदर पड़ी होगी क्योंकि car तो हमने बहुत बार देखी है अलग अलग प्रकार की car देखी है तो उसकी memory हमारे अंदर पड़ी हुई है तो एक और impulse car का अंदर आया और इसी प्रकार की जो लखो करोडो मेमरी है उसमें से वो ही identical मेमरी बार आएगी मतलब कार की मेमरी ही उसमें से बार आएगी और फिर वो दोनों इकत्थे हो जाएंगे impulse और मेमरी फिर वो आगे traveling करेंगे brain के उपर के हिस्से में से वो फिर आगे जाके यहां जो हमारे IESM केंडर है वहां से वो प्रकट हो जाएंगे उससे पहले IESM की प्रक्रिया होती है चारो केंडर की इंपल्स वगरे के ऊपर वहां decoding भी इसका होता है वो सारी चीज हमने inner discipline में already देख ली है और आपको भी याद होगा Earlier, before this stage, the major block or wall, a taluka was always in open position so this incoming impulses enter the passage over the top of the brain and in doing so, pull out identical memory patterns from section 3a normally and these two together proceed to section 1, the registration area with the four vital points IESM where mind modification take place तो यह मैंने जो प्रक्रिया बताई यहां उसी की बात उन्होंने फिर यह की है कि यह जो section 3a के आंडर उसकी जो memory पड़ी है बहुत सारी memory, यह जनम की memory जो है वो उन्होंने यहां तालूक आके अंडर डो section बताया section 3a and section 3b तो 3a के अंडर उसको cello memory के दे हैं और cello memory में इस जनम की सारी memory होती है तो जो impulse से अंडर आया, उसके मुटाविक, वहां से कोई memory उसके अनुरुप memory बाहर आती है और फिर वह आगे जाके, आईए SM केंडरो पर जाके वह mind modification मतलग चिप रूर्ती, विचार या रूर्ती बन जाती है यह सारी इस तरह की process हम जानते हैं in the case of ordinary person, now and even tomorrow, will this be the same old story but in प्रत्य हार, there is a total change अब यह जो हमने आगे जो पूरी process देखी incoming impulse की से लेके जब तक वह विचार बनता है वह एक ordinary व्यक्ती जो है कि जिसका आवाल हमेशा 2400 गंते उपर का खुला रहता है तो brain के अंदर जो impulse आते हैं वो चाहे न चाहे वो brain के अंदर गुसी जाएंगे क्योंकि तालुका के पास में जो वाल है जब तक वह खुला रहता है तब तक impulses अंदर ही जाने वाले है और कहीं जा नहीं सकते इसलिए यह normal व्यक्ती है ordinary person है उसके लिए तो यही एक process बाकी है जो सादक है और वो जानता है कि यह तालुका का वाल को किस तरह बन करना है तो brain के अंदर यह सारी चीज नहीं जाएगी incoming impulse और विचार भी नहीं बनेंगे बाकी तो यह विचार बनना तही है और अभी हम जब meditation करते हैं करते हैं कि हमारे अंदर विचार नहीं हो तो यह तो नामुम्कीन सी बात है क्योंकि जब तक वाल खुला है तो तो अंदर आई जाएंगे तो वो उस समय फिर meditation में हम चाहे जितना भी meditation कर कुछ हलके हलके विचार भी चालो तो रहेंगे यह हमेसा सबने अनुबव सबका अनुबव होता है जो meditation करते हैं तो यह प्रत्यार का जो डाइरा है वो काफी लंबा है कई बार तो कहीं जनम ले लेते हैं क्योंकि प्रत्यार में बहुत सारी चीजे गटित होती है और लंबे समय तक उसको physical और astral का separate करके detach करके उसका अनुबव लेना पड़ता है separate से और बार का अनुबव लेना पड़ता है अलग-अलग universes क्या है astral universe क्या है astral universe के अंदर भी अलग-अलग क्या क्या चीज़ है यह सब अनुबव उसको लेना पड़ता है प्रतियाक्षे स्येज के अंदर, तो कहीं बार बहुत जनम तक लंबे समय तक यह चलता रहता है, अब यह क्या होता है, कि जब दो बाड़ी अलग हो जाते हैं, फिजिकल से एस्टरल अलग होता है, तो क्या होता है, क्या प्रोसेस होती है, अब आप जानते होंगे कि हमारे आख के अंदर एक रेटीना पीछे के इस्टे में चीज है, जो रेटीना के कारण ही हम देख सकते हैं, और वो रेटीना अगर वो डिटेच हो जाता है, मतलब अंदर वो अलग पर जाता है आख से, तो वीजन के अंदर काफी तकलिफ उटपन होती है, तो वो ही यहां कहता है कि अगर एस्टरल में यह जैसे यह फिजिकल में इस तरह होता है इस तरह एस्टरल के अंडर क्या हो सकता है तो कहता है कि but detachment of the primary body the astral from the secondary body the physical means clinical date of the physical body अब जैसे उसमें retina detach हो जाता है तो दिखाना बन दिखना बन हो जाता है यहां physical से अलग होता है तो temporarily क्या होता है कि physical as if जैसे date हो गया उसका मलब वो शरीर के अंडर अभी स्वास नहीं चलते है या एकदम दीमे दीमे बहुत दीमे सायत पकर भी नहीं सके इस दीमे क्योंकि उसमें सारी अंदर की process is almost stop हो जाती है इवन heartbeats भी बन हो जाते हैं तो यह सब एक बहुत डेंजर प्रक्रिया होती है और व्यक्ति को इसलिए यह सब गुरू के अंदर ही करना पड़ता है और कास करके जो हमारा divine fragment है डिवय है उसके अंदर यह process करनी पड़ते है क्योंकि physical body का जिंदा लेना जरूरी है एस्ट्रल छोडिया और physical का अभी तो clinical death जैसा है पर actual death हो जाता है तो फिर एस्ट्रल बॉड़ी वापीस ही नहीं आ सकता तो यह इसलिए यह प्रक्रिया जो है वो गुरू के guidance में करना होता है औ और आप जो ब्रह्मन महर्शी का पड़ेंगे तो उन्होंने खाक बता है कि उनको यह clinical death का दो बार अनुब हुआ था जैसे कि पूरी body का पूरा death हो रहा है और किस तरह दिरे दिरे उसकी क्रियाय बन होती जाती है और एक तो खाली 16 साल के तब उनको clinical death का अनुब हुआ था मतलब कि उनका भी जो पूरवजनम की यात्रा से उनको यह सब अपने आप में यह होता था clinical death मतलब यह estrel का detachment वगेरे उनको अपने आप में होता था और यह दो बार उन्होंने इस तरह का अनुबव किया था और आगे भी किया होगा पर दो बार का तो उल्लेक उसमें मिलत प्लीज दो नोट मिक्स अप विट एनी टाइप अफ ट्रांस पॉर अनलाइक इन ट्रांस देर इस अवेरनेस अल देवे एप्सुलिट अवेरनेस थूआउट तो कहीं लोग इसको ट्रांस के साथ में क्योंकि ट्रांस के अंदर भी बॉड़ी ऐसा थो रही हो जाता है तो clinical को ऐसा लगता है कि यह ट्रांस के अंदर व्यक्ति चला गया है पर ट्रांस नहीं है जब क्लिनिकल देट का साइन होता है वह बिल्कुल अलग होता है क्योंकि उसके अंदर पूरी पूरी अवेरनेस बनी रहती है जब व्यक्ति ट्रांस में चला जाता है तो अवेरनेस नही पर बारकि उसकी अंदर physical body की awareness और सब कुछ चला जाता है जबकि यह जो है यह जब clinical death की process होती है तब भी उसकी awareness अंदर से बनी रहती है और throughout बनी रहती है ल kötने झारव टनी आरव से प्यूंचा। और ब內र बनी अंजा यहिता कि अंदर अ मिलेखके सूपरेंद यहा जाल था बनींतर इंसेह तो यह जब फिजिकल का और एस्टरल डोनों अपार्ट होते हैं, तो कॉंटेक्ट कहां से होता है? यह अपना जो सेक्शन वन है, जो आई एसम के इंडर वाला जो एरिया है, क्योंकि जो एक्स्पिरियेंस होता है, उसको एस्टरल के अंदर, मानों कि एस्टरल बार गया और कुछ अनुभाव हो रहा है, तो वह अनुभाव का रजिस्ट्रेसन होना जरूरी है, अगर वह रजिस्ट्रेशन ब्रेंड के अंदर नहीं हुआ, तो वह अनुभाव का उसको पता ही नहीं चलेगा, वह जब जाएगएगा, तो जैसे कि कई oppressो हम निर के अंदर होते हैं, और नीन में कौन से सपने आये हो अमें याद नहीं रहते हैं चाहले उसका थोड़ा बहुत Registration हुआ हो या नहीं भी हुआ हो पर इस तरह एस्टराल का Registration होने के लिए Section 1 का साथ में उसका Connection जरूरी है ताकि वो जो Transcendental Experience उसको होते है वो जो इंड्रियातित अनुभव उसको होते हैं उसको यहां इसके ब्रेइन की अंदर उसका रजिस्ट्रेशन होता है उसकी नोट होती है वो फिर नॉलेज बन जाता है और वो ही इसकी परस्टनालिटी बनती है पर वो personality physical नहीं है वो astral की personality है और कहते हैं कि उसके बाद में redemption की प्रक्रिया चालू होती है मलब redemption बाद में possible होता है In short समझना यह है कि जो astral के अंदर जो अनुबव ले रहा है वो brain को जानना जरूरी है तब वो अनुबव को अपने अंदर रख सकता है कई बार किसी को guidance देना है या कोई इसकी बार करते है तो वो समझ भी सकता है कि हाँ यह transcendental experience मुझे भी यह हुआ था तो इसलिए यह knowledge उसके पास होना बहुत जरूरी है अब एक quotation से true non-attachment does not consist in separating oneself from one's possessions but to possess as if one did not possess क्या कहते हैं यहां क्योंकि यह non-attachment सब्दा यहां physical और astral का होता है और senses और sense organ का यह non-attachment सब्दा बार-बार यूज किया जाता है पर क्या होता है कि normal course की अंदर लोग जो त्याग करते है उसको भी non-attachment कहते है और जो अपने चीज होती है जो possessions होते है उसके पास में चीजों का उसको छोड़ देते हैं उसको non-attachment वो कहते हैं वो non-attachment नहीं है आपके पास वो चीज पड़ी है पिर भी आपका आपका जो मन है उसके अंदर नहीं जाता है मतलब जी चिपकता नहीं है कोई भी चीज के अंदर चाहिए आपके पास अच्छी से अच्छी गाड़ी है अच्छा बंगला है वो सब है पर उसका मतलब यह नहीं है कि वो आपने सब चीज को पजेश करके रखा है माली की बाओ जिसको कहते हैं तो माली की बाओ अंदर से च उसकी थी, फिर भी उसकी अंदर की स्थिती थी, वो ये non attachment की थी, वो कोई भी चीज़ की अंदर उसका जी चिपकता नहीं था, वो जैसे as if trustee की तरह जीता था, उसकी अंदर माली की बाव नहीं था. The man who is capable of true detachment is described thus, अब आगे भी कुछ quotation आते हैं, कि जो सही माने में जिसकी नहीं detachment किया है, अंदर से जो इसका detachment हुआ है, मतलब कोई चीज़ों के उपर जिसकी पकर नहीं है, ऐसी व्यक्ति के क्या लक्सन है, वो यहां बताते हैं, This man is known by some signs, उसकी कुछ signs, कुछ निसान या बताई गई है, he never complains, never makes excuses, when accused, he leaves facts to vindicate him, there is nothing he wants on earth or in heaven, but what God wills. यह बहुत उंची चीज़ यहां बताई है, लक्सन बताई है, जैसे गीता में सित्प्रग्ण व्यक्ति के लक्सन या जो भक्त है, उसके लक्सन बताई है, इसी तरह के यहां यह कुछ लक्सन है, कि वो व्यक्ति complain नहीं करती है, उसके अंदर फडियात का बाव निकल गया, उसकी कोई demand ही नहीं है, तो complain ही नहीं बनेगी, जब हमारी demand होती है और demand fulfill नहीं होती है, तब complain आती है, कि मुझे यह चीज़ नहीं मिली, मुझे वो चीज़ नहीं मिली, या फिर relation के अंदर हमारी complain होती है, उसने मुझे यह नहीं किया, वो नहीं किया, मुझे respect नहीं किया, मुझे मेरे लिए जो करना चाहिए वो नहीं किया यह सब जो complaint जो है वो ऐसी व्यक्ति जो यह non attachment के stage के उपर है उसके अंदर से पहली चीज तो complaint वो कभी भी किसके लिए complaint नहीं करेगा कि यह आदमी ऐसा है वैसा है हम तो कभी कभी बातों बातों में ऐसा बोल भी देते हैं कि आरे वो जाने दो वो व्यक्ति ऐसा है वैसा है पर वो जिसने यह non attachment सीद किया है वो कभी भी किसकी complaint नहीं करेगा किसी चीज की never makes excuse वो कोई भी परकार का यह नहीं करेगा स्वा बचाओ नहीं करेगा excuse नहीं करेगा कि नहीं नहीं ऐसा हुआ है इसलिए मुझे यह करना पर का हम हर चीज के अंदर excuses दुन निकालते हैं जहां हम गलत साबित होने जारे रहे होते हैं ता हम immediately यह कर देते हैं यह तो उसमें मेरा कसूर है ही नहीं ऐसे excuses बना लेते हैं when excuse he leaves fact to vindicate him और जब उसके उपर को दोसारोपन होता है कोई उसको blame करता है तो वो अपना बचाओ भी नहीं करता है वो चीज को ऐसे ही छोड़ देता है बगवान के उपर छोड़ देता है कि जिसको जो कहना है वो का है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है इस तरह वो चीज को अपने आप में काम करने के लिए वो छोड़ देता है तो रही देर के बाद एक break आएगा there is nothing he wants on earth or heaven but what God will उसको कुछ नहीं चाहिए न इस प्रूटवी के ओपर चाहिए इस दुनिया का नहीं चाहिए न स्वर्क का चाहिए कहीं का कुछ है उसको नहीं चाहिए बस खाली वो भगवान की इच्छा क्या है वो ही वो उसके मुताबिक जीना चाहता है जो बगवान जो इसको जिस तरह जीने के लिए प्रेडिट करता है, जिस तरह करमा करने के लिए प्रेडिट करता है, इसी तरह बस वो जीना चाहता है, यह लक्षन रियल डिटेच व्यक्ति है, उसका यहां बताया गया है, इसको हम त्याग नहीं पर वहराग्या कह सकते हैं, ये व्यक्ति के अंदर इस तरह का वहराग या बाव उत्पन हुआ है कि अभी उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है His joy itself, His knowledge, without study, richness, without money, joyful company, without companions बहुत बात कही है यहाँ वो खुद अपने आप में ही एक आनन्द है जैसे आनन्द का महासागर वो खुद अपने आप में ही है वो आनन्द को अनुभो करता है आनन उससे अभी व्यक्त होता है जब हम ऐसी व्यक्ति को मिलते है तो जैसे वो खुद तो आनन्द के अंदर है और जो व्यक्ति उसके संपर्क में आते है वो व्यक्टि भी एकदम आनंदित हो जाती है Knowledge without study वो गनान का भंदा जैसा है और उसने कोई study नहीं की है फिर भी उसके उपास हर चीज़ का knowledge होता है Richness without money वो reach है उसको पैसे की जोट नहीं है उसके अंदर की richness इतनी है कि उसको पैसे का कोई उसको सवाल ही नहीं है उसके लिए Joyful company without companion उसका कोई companion कोई साथ ही नहीं है फिर भी joyful company अपनी company है उसको इतनी joyful लगती है तो ऐसी बहुत महान व्यक्ति होती है और ये सही माने में non-attachment सिद की वी व्यक्ति है या इसको स्थितप्रगन भी कह सकते है उसको वहिरागी सही माने में वहिरागी भी कह सकते है In this way, प्रत्यार and other still higher practices are to be practiced under a transcendental teacher तो ये जो ये स्थिती है ऐसे non-attachment की स्थिती और इस तरह की स्थिती के लिए प्रत्यार और उसके की आगे का जो higher practices है teacher की अंदर करना पड़ता है उसका जो अंदर का गुरू है divine fragment है जो आत्मा तत्व खुद उसका अभी गुरू बन चुका है उसकी वो द्वारा वो इस तरह का higher practices करता रहता है क्योंकि आगे भी हमने देखा कि जैसे clinical death जैसे stage के उपर आ जाता है व्यक्ति तो कोई गुरू का होना और उसका माल दसन बहुत जरूरी है अनिवारिया है the hours of practices are at night for a person so practicing must live a normal life the householder's life and so cannot afford to practice during his working and waking hours it is enjoined thus ये व्यक्ति जो है ये तावरिया जी की एका अखाश सर्ट होती है कि भई कहीं भी ये सब सारी सिदना साधना है कहीं पर भाग कर नहीं करना है ना इमाल ही जाकर करना है ना लंबे समय तक एकांत में रेके बट जो है वो व्यक्ति को householder life accept करके मतलब गरस्त जीवन जो है गरस्त होना चाहिए व्यक्ति साधी सुधा हो उसके बाल बच्चे हो और उकी तरह उसको भी struggle से वो गुजर रहा हो फिर भी उसको इस तरह की साधना करनी है पर क्योंकि वो householder है तो दिन बर में तो उसकी और फरज है उसकी duties है उसको कामकाज करना पड़ेगा उसको पैसा कमाना पड़ेगा बाल बच्चों के लिए कुछ करना पड़ेगा तो उसके लिए दिन में तो वो साधना नहीं कर सकता है तो एक ही उपा है कि राट को उसको ये दोनों बोड़ी को सेपरेट करके साधना करना पड़ेगा तो एवरी नाइट जो है वो फिजिकल से एस्टरल को डिटेच करेगा और डिटेच के वो एस्टरल द्वारा साधना अपनी चालू रखेगा और बाद में आगे जाके वो रिडेम्शन के स्टेज तक पहुंच सके या वो साधना के द्वारा उसका रिडेम्शन भी चलता रहा है इस तरह उसको साधना करना है ये बहुत मुश्किल है क्योंकि जो हमारे जो सोकॉल योगी है सनियासी है जो लोग साधना करते हैं और क्लेम करते हैं कोई ऐसे स्टेज के उपर पहुंचे हुए पर वो लोगों ने इस तरह हाउसोल्डर की लाइफ दी के नहीं ये कुछ उसको मिला है वो पर हाउसोल्डर की लाइफ के साथ में एक ब्रेक के बाद फिर से चलो करते हैं और इसलिए वो वही बाद यहां भी फिर से दो रहा थे और नो रूनिग आवे तो दे हिमालया और तो आश्रम इस इंडिकेट और वेवन आलाओ तो इस साथना के अंदर कहीं पर जाने की कोई यह नहीं अलाओ नहीं है वो मानियन नहीं है कि पर हिमालया पर चले जाओ और एकार में चले जाओ और या कोई आश्रम में चले जाओ और साथना करो यह नहीं है ग्रस्त जीवन में रहकर यह सब करना पड़ता है अब एक और बहुत अच्छा कोटेशन स्पिर से यहां लिया है किसी का कि ऐसी व्यक्ति किस तरह जीती है He works in the world of men He loves, comfort and serves He pays no attention to his personality likes, dislikes or attachment He stands as a rock of strength and a strong hand and a dark to all whom he contacts यह भी बहुत अच्छा एक कोटेशन से He works in the world of men यह जो दुनिया के लोग है उसके साथ में ही वो जी रहा है वो कहीं नहीं गया है वो कहीं नहीं भागा है दुनिया के लोगों के साथ में वो जी रहा है He loves, comforts and souls तो वो लोगों को प्रेम करता है सबको प्रेम करता है वो सुविदावों का भी उब्वो करता है ऐसा नहीं है कि वो कि वो ऐसा so-called ट्यागी हो गया कि मुझे यह चीज़ की जरूत नहीं मुझे यह चीज़ की अगर गारी की जरूत है तो वो गारी भी चलाता है जो चीज़ की जरूत है वो सब comfort लेता है और सब करता है वो सेवा भी करता है अपने कुतुम की और बार के लोगों की सब की He pays no attention to his personality likes, dislikes or attachment वो अपनी personality के बारे में कुछ सुचता ही नहीं है उसके प्रती उसका कोई ज्यानी नहीं कि मैं जरा ऐसा अपने आपको निखार लू मेरा ऐसा look होना चाहिए मेरी ऐसी personality होनी चाहिए बोल चाल मेरा ऐसा होना चाहिए एटिकेट ये वो सब उसका ये कुछ होता नहीं है इसके प्रती attention नहीं होता है अलाकि वो व्यक्ती बहुत नॉर्मल, सोबर और एटिकेट वाली होती है वो हमेशा ध्यान रखती है कि उसके द्वरा किसी को दुख न पहुँचे कोई गलत चीद न हो जाए उसका हमेशा वो ध्यान रखती है पर अपना lack dislike और attachment को वो छोड़ देती है उसका अभी समझो कि कोई lack dislike ही नहीं ऐसा है उसको या उच अंदर पढ़ा है फिर भी वो उसको कोई महत्वा नहीं देता कि मुझे यही चाहिए यह मुझे पसंद है और यह ना पसंद है और कोई चीज के का उसको attachment है उसके प्रती राग है यह सारी चीजों से वो निकल गया है He stands as a rock of strength Rock of strength जैसे कि सक्ती का एक एक बड़ा सा रॉक एक बड़ा पत्थर या परवत होता है इस तरह वो खड़ा रहता है परवत की तरह वो एक ताकाट से खड़ा रहता है And a strong hand in the dark To all whom he contacts उसके संदर्ब में जो जो व्यक्ति होती है वो उसको सबको व्यक्ति जो है वो हमेशा संभालता है उनकी care लेता है उनको जो चाहिए वो अपने से सब कुछ वो करता है उसके लिए और ये जब मैं पढ़ रहा था तब मुझे खास तावरिया जी याद रहा थे क्योंकि उनकी personality के अंदर ये सब की सब चीजे हमने देखी थी इसी प्रकार के वो व्यक्ति थे कि दुनिया में सब के साथ जीते थे सब को प्रेम करते थे और सब के लिए जो कुछ सेवा जो कुछ है वो करते थे उनकी अपनी कोई personality का उनको ये नहीं था उनके कोई like dislike नहीं थे और उनके जीवन में भी बहुत सारे तुफ़न आया थे पर वो रॉक की तरह वो खड़े थे सब के सामने और सब चीजों को उन्होंने जेला था और उनके स्ट्रॉंग हैन सब को संभलते भी थे उनके संपक में जो लोग आते थे सब को मदद करते थे और एक बार तो उन्होंने किसी को कहा भी था कि भई तुम्हें अगर दुख आता है तो देखो मैं अगर यहाँ हूँ तुमारे साथ में और दुख आता है तो मैं तुम्हें समभाल लोगा जब मैं नहीं हूँँगा और तुम्हें दुख आएगा तो तुमको टिकना या समभलना बहुत मुझ्किल हो जाएगा तो उनका यह एक हमेशा रहता था कि कोई व्यक्ति दुखी है तो व्यक्ति को हमेशा उनको पता होता था जैसे कि एक व्यक्ति के बच्चा का देथ होने वाला था तो उसको पता था कि व्यक्ति का बच्चे का देथ होने वाला है तो एक दिन सुबह सुबह में वहाँ चले गए वह बापको बहुत उन्होंने ये किया, थफ थफ आया, दोनों को वो व्यक्ति को तो चेस पर उसको हाथ रखे, उसको ऐसे ये किया, और इस तरह जैसे एक हिम्मत देते हैं, उसकी सक्ति देते हैं, इस तरह उन्होंने ये दोनों को किया, क्योंकि उनको पता था कि आगे जाके इ आगे देखते हैं, the other reason for practicing at night is that the physical body gets the much needed sleep, sound sleep that revitalize it whilst the astral body begins travel and the difficulty arising there from. तो ये एक दूसरा कारण ये भी है कि राट को practice करने का, कि राट को physical body के जो आराम की जरूरत है, तो physical body तो sleep में चला गया, वो तो पुरा आराम के अंदर ही है, एकदम sound sleep के अंदर है, और अपने आपको revitalize कर रहा है, फिर से वो energy प्राप्ट कर रहा है, और astral जो है, वो कहीं दूर जाके astral plane के उपर जाके astral जगाओ के अंदर जाके, मतलब कि भूवा लोग की कोई कोई जगाओ के, क्योंकि हमने देखें कि सब लोग के 7 sub-stages है, तो भूके 7 sub-stages है, इस तरह भूवा के भी 7 sub-stages है, तो भूके 4 sub-stages तो वो जानता है व्यक्टी, पर 56-7 नहीं जा फिर एस्टरल के जो साथ सबस्टेजी से उसको भी वह कहीं जाके वह सब उसका भी अनुभव करता है तब क्या चीज कहां है इस तरह की ट्रावेलिंग करता है और आगे किस तरह की क्या डिफिकल्टी है या हो सकती है वह भी वह सब डेख लेता है स्टान्य या है यह किसे लेशकेज सबस्कितलव ने करता थी यहा Kath der दूर्पर हूं यह वह प्रसेजर क्या में मुझा या है 123A के अंदर जाता है वो मतलब diagram 123A के व्यक्ती जो है वो जैसे हमने आगे बाद की ने इस तरह की व्यक्ती के अंदर क्या होता है कि impulse वो इडा पिंगला से होके तालुका में जाता है और तालुका से ब्रेइन में चला जाता है उसके बदले में ऐसा इसके साथ नहीं होता है, जब उसका एस्टरल बोडी अलग होता है, तब क्या होता है कि उसका बोडी, उसके अंदर इंपल्स जो है, वो डाइरेक्ट सेक्शन वन में जाते हैं, नॉर्मल कोर्स में वो गूम के जाते हैं, मुलादार से उपर होके वा उसका रजिस्टरेशन हो जाता है, तौजन्स अप सच नाइटली इसिस्ट अंदर दे शेफ और एबल गाइदन्स अप दिवान फ्रेग्मेंट आर कंड़क्तेद, विजिट्स, यह यह याँ प्रिंटिंग में तो यह है, सच नाइटली विजिट्स अंदर दे शेफ औ एबल गाइदन्स अप डिवान फ्रेग्मेंट आर कंड़क्तेद, तो थाउजन्स मतलब हजारों बार उसको आना जाना होता है, हर रात को वो जाता है और पिर आता है, इस तरह हजारों बार तो एक ही रात में कई बार वो जाता है और आता है, इस तरह हजारों बार इस तर are required to have a detailed scientific knowledge and proper understanding. No hasty glimpse in trance-like condition will ever do and is never possible. तो यह जो है इसके अंदर हमने आगे भी बात किये अभी कि बहुत लंबा समय तक के लिए यह प्रत्याय का स्टेज चलता है और यहां clear कर बताता है कि many lives are required यह जन्मो जन्म तक की इस तरह की प्रोसेस चलती रहती है प्रत्याय और आगे के जो स्टेज है उसके लिए और scientific knowledge जो है उसके द्वारा वो direct first hand knowledge जिसको कहते हैं वो first hand knowledge वो हमेशा लेता है और उससे उसकी एक proper understanding बनती है क्योंकि उसका खुड का अनुबव है उसने जो देखा है उसने जो समझा है वो खुड का अनुबव है इसलिए उसकी एक proper understanding उसके अंदर बनती है every night the disciple consciously watches अब हर राट को वो बहुत एकदम निरिक्षन करता रहता है कि क्या हो रहा है इसका astral body छुटता है किस तरह छुटता है कहां जाता है क्यों क्या कर रहा है क्योंकि यह सारी चीजे उसका जो गुरू है वो अंदर से मानियता है कि भई आरे आत्म सक्साट कर लो ने छोड़ो यह सब इसकी क्या जरूरत है और कहां सब ने यह सब किया था ऐसे हम बाते करते रहते हैं बीना समझे पर हकीकत यह है कि यह जो दिवयन फ्रेग्मेंट जो टीनों लोगों के अंदर आया है तो उसकी सरती यही है य यह तो एक बेजिक इसकी कंडिशन है तो उसको यह अलग-अलग लोग का अनुभव तो लेना ही पड़ेगा और क्योंकि अगर वह एस्टल बॉड़ी से नहीं लेगा और फिर हम जानते हैं कि प्रकुर्टी द्वारा यात्रा होगी मतलब यह 4 सबसेज में 5 में जाएंगे 6 में जाएंगे 7 में जाएंगे बू लोक में फिर भूव की यात्रा तो लाखों जन्मक तक कोई उसका यह अंतना आने वाला नहीं है इसलिए उसको क्या करना पड़ता है कि इसी जनम में एस्टरल बॉडी द्वारा यह सब अनुभव लेना पड़ता है जितने अनुभव हो कि जब तक यह सारे एक्स्पिरियंस को नहीं आएंगे तब तक Divine Fragment मोगत नहीं हो सकता क्योंकि वह खुद तो Knowledgeable है ऐसा नहीं है कि उसके अंदर Divine Fragment अपने आपमें तो Knowledge ही है क्योंकि वह तो परमात्मा कांस है तो उसके अंदर तो पुरा गनान है सब कुछ है फिर भी व वो अनुभाव लेता जाएगा और मुक्त होता जाएगा, नुभाव लेता जाएगा होता जाएगा, वो रिडम्शन है. He separates his primary body from the secondary and leaving his physical under the care of his transcendental teacher as if in deep sleep, actually in a state of clinical death, continues his nightly studies. यह इसका estral को अलग करके यह इसकी अलग करके वो जो ट्राविल करता है और एक प्रकार की वह उसकी study होती है और एस study Transcendental teacher के समखे में होती है और इसका physical body के care ले रहा है दोरान जैसे कि वह body sleep के अंदर है तो कहते हैं कि वो sleep नहीं वो state of clinical death के अंदर होता है sleep से भी और गहरा but वो हर रात को इस तरह वो अनुबव लेता रहता रहता है और study करता रहता है and what are the studies study क्या है, वो क्या करता है the disciple now understands that the physical body is only an earth module and that the Kennedy base, the launching pad is beyond swear universe in the ring past not from where both the bodies were launched and from where they are also operated and where all thoughts, motives and acts are recorded faithfully in the three super micro recording monitors in the causal body बहुत सारी बाते यहां उन्होंने क्यार लाइन के अंदर बता दिये तो यह study को क्या करना है कि वो जानता है कि भई यह जो physical body है वो तो earth का module है मलब कि पूट्वी का एक यान है जैसे चंद्रमा के उपर यान जाता है मंगल के उपर यान जाता है इस तरह यह हमारा physical body तो इस पूट्वी के लिए ही है इस लोग के लिए है एक यान की तरह है और वो अखिकत में क्या है कि इसमें कोस्कमोलोजी भी है कि भू भू अस्वा और उसके बात में जो एक लोग है जिसको हम जानते कि महाकाल कहा जाता है और महाकाल जो है वो एक launching page जैसा है कि जहां से यह दोनों body निकल के यहां आते है तो यह उसको estral body के अंदर यह सब चीजों का उसको अनुभव लेना पड़ता है उसकी study होती है वो वहाँ तक भी जा सकता है जो advance है वो वहाँ तक भी जा सकता है महाकाल तक और महाकाल के अंदर क्या है कि हर एक व्यक्ति का अपना-पना causal body है Cossal body महener कारण शरी, कारण किस चीश का? जन्म और रवरन जो होता रहता है तो कोई खारण होगा, तो फिर जनम होता है नर्मारी से कारण कारण यह है कि अमारे कर्म और कर्म का रेकर्ड, जिसको हम चित्र वोक की बुक केते हैं नोर्मली सब सास्त्रों के अंदर क्योंकि सास्त्रों सिंबोलिक है तो सास्त्रों के अंदर ऐसा बताते कि चित्रबुक के पास एक बड़ी सी किताब है जिसके अंदर वो सबका इसाब किताब रखता है वो बड़ा एकाउंटन्त है चित्रबुक तो भगवान का एकाउंटन् यह ident Bagels से एक Noveclant's ह disg horrific सब कुछ होता है इस तरह हमारे ब्रेशिक्स कर T कि अंदर वो खुम कि अंदर दो जाता है जिसको हम dzi की तरह किते ने तो वह रेकोडि न्यवर्की करने है उसका रहता है इसा प्रताब होता है कि ब्रेन के अंदर होता है जो कुछ करते तो ब्रेन में रजिस्टर होता है ब्रेन के द्वारा तुरथ ही वह वहां कोजल बॉडी के अंदर रजिस्टर हो जाता है और इसके मिताबिक फिर हमारे जन्मा और मुर्ट्यू की साइकल चलती रहती है तो यह जो यह सारी चीजों का अनुबव उसको करना परता है एस्टरल बोडी के अंदर स्टडी करनी है तो क्या है ये सारे चीजों का उसको अनुबव करना परता है बट इन दे केस अप दे ओर्डिनरी परसन अन रिचिंग दिस अर्थ दिस अर्थ मोड्यूल forgets its main purpose of being a module only for research and scientific work and for fulfilling the only purpose that is redeeming which should be completed in as few visits as possible so as to return to the base for good तो अभी problem क्या है कि ये यान जो आया तो सही वो module आगया, art module मतलब physical body का जन्मा हो गया पर उसका जो हैतू था वो ये model भूल गया कि वह ये किस हैतू से ये physical body में मेरा जन्म हुआ है और वो हैतू के मुताबिक तो उसको सब redemption करना था और redemption के बदले और जो है कर्म का जत्ता और बढ़ाता जाता है और इस तरह जीता जीता जाता है बागी तो वो उसको यहां आखे ये, इसका जो हैतू वो करना है और इस तरह उसको scientific work करना परता है research and work जिस तरह बार की दुनिया में होता है उस तरह अंदर की ये study होती है और उस तरह उसको unavोड़़िम करना परता है पर ये सारी चीज जो है वो यहां इसके होटी नहीं है और फिर उसको वापिस इसी तरह रिटन होना पड़ता है जो उसका बेज है मतलब कि जो महाकाल है क्योंकि दूसरी बात क्या है कि जब कोई व्यक्ति का death होता है तो क्या होता है जानते हैं कि उसके अंदर टीन बोडी है physical है, astral है, mental है और फिर आत्मत अत्तो है अब death हुआ तो physical तो यहां यह आगे जाता है वह traveling करते हैं और वह traveling करते करते पहले astral world में जाता है क्योंकि फिजिकल में यहां है तो physical में भूलोक में भूलोक से यह आगे जाके astral में जाएंगे और astral के अंदर साथ हो सबस्टेज है वहां तक एक टीन हो जाएंगे पर astral body की boundary जो है वह astral world है तो सेवन सबस्टेज के उपर astral body नहीं जा सकता क्योंकि वह तो mental body का area आ जाएगा तो astral body को क्या करना पड़ता है कि 7 सबस्टेज तक वह आत्मतत्वा और mental body के साथ जाता है फिर वह वापिस नीचे आ जाता है और पहला या दूसरा जो astral भूव लोग का जो पहला या दूसरा सबस्टेज है जहां जो astral world जिसको कहते हैं और जहां यह सब सारे मुटाक मार्ट मतलब की जो astral body जहां रहते हैं astral world में वो world के अंदर वो फिर वहाँ आता है वो भी उसकी कार्मिक गत्टी के इसाब से आता है जैसा है वो advance होता है वो इस तरह का वो astral मतलब के भूलोग के भूलोग के फर्स्ट सबस्टेज में सेकल में थर्ड में कहां वो फिर रुकेगा वो जो है वो उसके कर्म की गत्टी के इसाब से उसका advancement के इसाब से तही होता है मतलब की physical से astral mental और divine fragment तो आगे गए astral तक भूलोग तक astral तक astral ने भी traveling किया अब उसके आगे swallow आता है तब mental body और divine fragment भी खाली traveling करेगा और swallow जहां खतम होगा seven substance आएगा वहां फिर mental body भी रुक जाएगा क्योंकि उसकी यहां boundary है उसके उपर वो नहीं जा सकता है उसका body की रतना ही ऐसे है कि उसके उपर वो जा नहीं सकता है तो उसके आगे फिर खाली divine fragment जो है वो वहां महाकाल में जाएगा और वहां risk लेता है जब तक दूसरा जनम नहीं होता है तक महाकाल के अंदर ही हमारा astral body हमेसा रहता है एंपना अतमत अत्व हमेसा वहां रहता है और जब दूसरा जनम लेना होता है, तब दूसरा जनम के अंदर ये physical, astral body सब तैयार होते हैं, और मा के पेट से बाहर जब बच्चा आता है, तब ये अत्मत अत्वा इसके अंदर एंतर होता है, आत्मतत्वा कभी भी मा के गर्ब के अंदर नहीं जाता है एस्त्रल बोड़ी जाता है पर आत्मतत्वा अंदर जा नहीं सकता है क्योंकि वो इतना प्योर है कि वो जब बच्चा बार आता है तब वो उसके सरीर के अंदर मुलादार स्वाधि स्थान से वहां स्पार्क होता है और वहां एंटर होता है इस तरह की पूरी प्रक्रिया है वो बहुत गहरी प्रक्रिया है बहुत गहरा साइंस है यह तो तावरिया जी ने हमारे लिए सब ओपन कर दिया है और इसलिए हम इस अप्तर डेट क्या होता है पर वह ज्यादातर सब थोरी सुनी-सुनाई बाते या थोरी कल्पना यह साथ सब ज्यादा होता है कुछ पुरानों के अंदर लिखा होता है उसको पकर के लोग बोलते हैं पर पुरानों को भी सही दंग में समझना बहुत मुश्किल है तो फिर मिसंदर स्टेनिन्ग हमारे अंदर क्रियाट होती है ठीक है तो चे बज़ रहा है यहां हम रुकते हैं इस पराग्राफ को फिर फिर से पुड़ेंगे यहां रुपते हैं किसी सब्सक्रूत्तर सवाल हुप पूच सकते हैं नहीं नेनेस्ट का पूच सकते हैं फिर भी कोई सवाल है तो पुछिए तरह साहिब नमस्ते उभेश हाँ नमस्ते बोलो अजय कोजल गोडी तो में जो कि नेक्स टैम पाच्छु समझाओ जो ओके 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 बले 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 विजा कोई ने कहीं चलिए तो यहां समाप करते हैं नए साल में फिर से मिलेंगे तब तक सब अपनी खेरियत रखे अपना दियान रखे और फिर नए साल में कुछ अच्छा सुभारम करेंगे तब तक के लिए रुकते हैं तैंक यू